के बेहन शद्दा, शद्दा की काफी बाते हो रही है मैं चाहता हूँ और हमारी पाटी भी चाहती है के जो भी सद्दा का कातिल है उसको सजा मिलनी चाहिए लेकिन बिल्किस बानू को बिल्किस बेहन को भी नहीं बुलना चाहिए उसके साथ बी इंसाफ होना चाहिए क्या मोलतो हो माई लोग होना चाहिए ना इंसाफ हम दर्म की राजनिती नहीं करते हमारा प्रेटफॉर्म हमारा मकसद यही है कि हमारे एरिया का डेवलप्मेंट हो दाली लिम्डा, बेरामपुरा, जमालपूर, बापुनगर और काफी है सारे ऐसे इलाके है जा स्कूल नहीं है, जा कॉलेज नहीं है हम लोग को पढ़ने के लिए बाहर जाना पड़ता है मैं खुद भी, बेखुद भी मेकेनिकल एंजीनिर हूँ और मैंने पढ़ाई है, हमारे एरिया में स्कूल ही नहीं है ना इंजीनिरिंग कॉलेज है, पढ़ने के लिए लोग बाहर एडमिशन लेते है अज़ातल मुस्टिमीन के, हमारे पार्टी के, अश्वात खान से गुजारिश करूँगा कि वो माईक पर आए, और अपनी कुछ बाते रखें, जो और दालियों से स्वाधत किया जाए है, सलाम उलेकुम और रहमतुल्लाही वबरकातू शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम के साथ, जिसने हमारे दिलों को इमान के नूर से मुनवर किया स्टेज बर बेड़े हुए पार्टी के जिम्मेदारान, कारिय करता हुद्दार, आप सब भाई बड़े बुजुर्ख में आपका इस्तक्बाल करता हूँ अपनी बात को आपके सामने रखते हुए, मैं एक शायरी बेश करूँगा रास्ते कठीन भी है, रास्ते कठीन भी है, रास्तों के बीश पत्तर भी है, रास्तों के बीश काटे भी है लेकिन हमारी मन्जिल साफ है और वो मन्जिल है All India मजलिस से इतिहादुल मुस्लमीन आपने अभी तक जिसको वोट दिया हमने यहाँ पर आते हुए रस्ते देखे मैं दाली लिवना में ही रहता हूँ रस्ते देखे यहाँ का डेवलप्मेंट देखा यहाँ पर कोई डेवलप्मेंट नहीं है यहाँ पर स्कूल नहीं है आज सकल मिडिया के अंदर हमने देखा के बहन सद्दा सद्दा की काफी बाते हो रही है मैं चाहता हूँ और हमारी पार्टी भी चाहती है कि जो भी सद्दा का कातिल है उसको सजा मिलनी चाहिए लेकिन बिल्किस बानू को बिल्किस बेहन को भी नहीं बुलना चाहिए उसके साथ इंसाफ होना चाहिए क्या मुलतो हूँ भाई लो होना चाहिए ना इंसाफ जब आजादी अभी आगस्ट महीने में 75th Independence Day हमने बनाया और आपने देखा कि उस 11 आरोपियों को मलब रिया कर दिया ऐसी इनकी मलब इंसाफ नहीं है वी वांट चेस्टिस ना हम लोग को इंसाफ चाहिए अभी हमने देखा कि ये तीन पार्टी आम आदमी पार्टी BJP Congress ABC Analysis करते ABC Analysis क्या करते असाफ और AIM पार्टी के उपर इंसामात लगाते कि ये तो BJP की B Team है तो मैं उन्हें बताना चाहता हूँ हम हमारी सियासी जमात मजबूत करने आया है हमारा प्रेट्ट फॉर्म यही है कि हम मजलुमों की आवाज बन सके दारु सलाम की बात करू हैदराबाद में तो आपने देखा होगा हमारे दारु सलाम के अंदर सीख, इसाई, हिंदू सभी धर्म के लोग आते हैं अससाब उनकी मदद करते हम धर्म की राजनिती नहीं करते हमारा प्रेट्फॉर्म हमारा मकसद यही है कि हमारे एरिया का डेवलप्मेंट हो दाली लिम्डा, बैरामपुरा जमालपूर, बापुनगर और काफी है सारे ऐसे इलाके हैं जा स्कूल नहीं है जा कॉलेज नहीं है हम लोग को पढ़ने के लिए बाहर जाना पड़ता है मैं खुद भी बैखुद भी मेकेनिकल एंजीनियर हूँ और मैंने पढ़ाई है हमारे एरिया में स्कूल ही नहीं है ना एंजीनिरिंग कॉलेज है पढ़ने के लिए लोग बाहर एडमिशन लेते है रही बात अभी कुछ लोड दिल्ली से आए है काईसा है दिल्ली से आए क्या बाटना है फ्री की रेवडी क्या फ्री की रेवडी अरे भाई जब आप दिल्ली के अंदर बेटे थे आप ने इल्जाम लगाया 2019 के अंदर जब कोविड आया था तो ये लोगों ने तबली की जमात के मरकेज पर इल्जाम लगाया उनको कोड के अंदर दक और जेल के अंदर मलब भेजा आप ऐसे चाते हो कि आप लोगों की इंसाफ की बात करे ऐसे इंसाफ नहीं होगा ऐसे इंसाफ नहीं होगा मेडिया के अंदर बिच में किसी ने सवाल मिडिया वाले भाई ने सवाल किया सवाल ये किया कि आप हम मुसल्मानों की बात क्यूं नहीं करते हम दलीतों की बात क्यूं नहीं करते हम आदिवास्यों की बात क्यूं नहीं करते तो उन्होंने बोला हम तो एज्यूकेशन की बात करते अरे आप education की बात तो करते हैं लेकिन इंसाफ की बात नहीं करते आप जो guarantee card बाट रहे हो मैं आप से फूछना चाहता हूँ आप ने हमारी मस्जित की guarantee नहीं दी आप ने हमारे हिजाब की guarantee नहीं दी आप ने हमारी हग बात पर बात करने की बात नहीं की आप पर यकीन नहीं है और इसे लिए M.I.M. का ये platform है जहांपर हर मजलूमों की आवास लिकिली हर मजलूमों के लिए हम कड़े रहेंगे इंशाल्ला चाहे वो फुलिस कर्मी हो चाहे वो गवर्मेंट एंपलर हो चाहे वो स्टुडेंट हो फुलिस कर्मी की भी बात करता हूँ तो सल्यूट करता हूँ यह जो काम करते हैं अलहम्दोलिल्ला मेरी जमात के अंदर भी बहुत सारे फुलिस कर्मी है मैं उनको सलाम करता हूँ ग्रेट बे की बात करूँ ये ग्रेट बे की रेवडी दे दी इनोंने प्लिश प्रसाशन से बात करता हूँ इंशालला अगर हमारे MIM के ML जितेंगे तो ये भी एक टॉपिक रहेगा यहां के जो कौशिका मैडम परमार को आप जीत दिलाएए मैं उनसे ये अपील करूँगा कि आपका जो ग्रेट बे का मसला है इंशालला वो भी हल किया जाएगा जादा बात नहीं करूँगा आप मैं मुझे सुना उसके लिए बेहत शुक्रिया और भी महमान और भी लोग जिम्मेदारा लोग बात करना चाहते हैं आपके सामने असलाम उलेकुम खुदाफिस इंशालला मौका मिला तो मैं आपके सामने और भी बात करूँगा खुदाफिस